बोले कल्कि नारायण भगवान की जय, जय कल्कि, जय जगतपते पद्मापति, जय रमापति। पहला जो वीडियो था वो क्या था कि कल्कि भगवान को पसंद है मांसाहारी लोग क्यों। देखिए, कुछ लोगों ने इसका गलत अर्थ निकाल लिया है, गलत मतलब निकाल लिया है। क्योंकि मैंने बताया था उस वीडियो के अंदर कि देखिए, जो हमारे कल्कि भगवान हैं उनके कई रूप हैं। काल भैरवी का रूप है, काल भैरव का रूप है, शनिदेव जी का रूप है और भोले शंकर का रूप है। तो जो कल्कि भगवान है वो काल भैरवी का रूप है, तो उनको क्यों पसंद है जो मांसाहारी लोग? क्या होता है, देखिए, महाभारत जब होती है तो महाभारत के स्टार्टिंग डे, पहले दिन पे क्या होता है, सभी सेनाएँ खड़ी थीं। तो वहाँ पर क्या होता है, काल भैरवी माता आती हैं, है ना। कृष्ण जी माता को प्रणाम करते हैं और कृष्ण जी बोलते हैं, माता आप यहाँ पर क्यों, बताइए। तो चूँकि वो काल भैरवी हैं, एक हाथ में खप्पर है, एक हाथ में खड़ग है और मुंडमाल लटकी है और बहुत ही उनका खूंखार विकराल रूप है माता का। तो कृष्ण जी पूछते हैं कि माता बताइए आप यहाँ कैसे? तो माता बोलती हैं, यहाँ पर मैं जो लोग हैं, जो अधर्मी हैं और जो पापी हैं, उनका खप्पर भरने आई हूँ। तो कृष्ण जी बोलते हैं, हे माता देखिए, कौरवों की साइड मेरी नारायणी सेना है और जो नारायणी सेना है वो मेरे अनुसार उस तरफ गई है, कौरवों की साइड गई है, और क्योंकि मैंने वचन दे रखा है दुर्योधन को, इसलिए मैंने अपनी सेना उनको दे दी है। लेकिन चूंकि ये अपने धर्म का पालन कर रहे हैं तो ये पापी अधर्मी नहीं है। हे माता, मैं आपको जो ये अवसर है, मैं अवसर कलयुग में दूंगा, कली काल में दूंगा, जब लोग पाखंडी हो जाएंगे, जब लोग मांस भक्षण करेंगे और धर्म का आडंबर करेंगे, धर्म का बखान करेंगे, मतलब थोड़ा बहुत उनके अंदर धर्म भी होगा और वो मांस भक्षण भी करेंगे और ये मांसाहारी चीज़ों का भक्षण करेंगे और उनको खाएंगे भी। तो जो ऐसे व्यक्ति हैं, जो ऐसा शरीर है, जो ऐसे प्राणी हैं, आप उनको मार सकती हैं, उनका क्या कहते हैं, रक्त का खप्पर भर सकती हैं। तो जो काल भैरवी हैं माता, आज वो निकली हैं ऐसे ही लोगों का संहार करने के लिए। तो जो मैंने ये वीडियो बनाया है आप उसको वहाँ पर जाके देखिए। चलिए, तो इस वीडियो में हम जानने जा रहे हैं कि देखिए कल्कि भगवान को पाने की, उनको प्राप्त करने की योग्यता क्या है, एग्जैक्टली हम उनको पा कैसे सकते हैं, बताइए। देखिए, सबसे पहले हम चौपाई पर चलते हैं। कह हनुमंत विपति प्रभु सोई, जब तब सुमरन भजन न होई। हनुमान जी कह रहे हैं वानरों से, हे वानर तुम लोग सुनो। क्या है इस चौपाई का मतलब? कह हनुमंती विपति प्रभु सोई, जब तब सुमरन भजन न होई। कली काल में रोग, कलह, कलेश, लड़ाई झगड़ा, मार पीट, द्वंद्व, प्रतियोगिता, झगड़ा, वाद विवाद, ये जो कलह कलेश है ये क्यों है? जब तब सुमरन भजन न हुई। तो हनुमान जी बता रहे हैं वानरों को कि कली काल में अधिकतर यही होता है क्योंकि यहाँ पर भजन सुमरन कीर्तन नहीं होता है तो विपत्ति हमारे सर पर आके मंडराने लगती है। क्योंकि हमारे घरों में, हमारे समाज में, हमारे चारों ओर, हमारे मोहल्ले में, हमारी कॉलोनी में, हमारे देश में, हमारे राज्य में यहाँ पर ज़्यादा सुमरन कीर्तन भजन नहीं होता, इसलिए कली काल चरम पर होता है, कली के आचरण चरम पर होते हैं, कली की सत्ता चरम पर होती है, कली का वर्चस्व जो उसका प्रभाव है वो बहुत ही तीव्र होता है। तो हनुमान जी बोल रहे हैं सभी बानरों को, कह हनुमंती विपत्ति प्रभु सोई, जब तब सुमरन भजन न होई। कि जब तब सुमरन भजन न होई मतलब क्या है, आपको कलह कलेश का सामना करना पड़ेगा जब तब सुमरन भजन न होई। तो हमको सुमरन भजन कीर्तन बहुत ज़्यादा करना है। आगे हम और चौपाइयों के माध्यम से समझने जा रहे हैं कि भगवान कल्कि नारायण को हम प्राप्त कैसे कर सकते हैं। दूसरी जो चौपाई है, ना से रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। क्या है यहाँ पर? प्रभु हनुमान जी सभी रोगों से आपको मुक्ति दिलाएंगे। ना से रोग हरे सब पीरा, सब पीड़ा है, जो सब कष्ट है, जो संकट है, जो विपत्ति है, जो हमारे ऊपर एक विपत्ति का भार है, वो सबको हरण कर लेंगे, उसका खत्म कर देंगे। जपत निरंतर हनुमत बीरा। जपत निरंतर, निरंतर का यहाँ पे शब्द किया है यहाँ पर गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने। निरंतर, निरंतर का मतलब क्या है? सुबह शाम दोपहर। जैसे हम भूख लगती है तो सुबह शाम दोनों टाइम खाते हैं क्योंकि हम जीवन अपना चल सके, नहीं नहीं खाएंगे तो हमारी मृत्यु हो जाएगी। तो ऐसे ही जो हमारा मन है, मन के लिए क्या है, मन की भूख क्या है, नाम जाप सुमरन। तो जपत निरंतर, अगर निरंतर हमारा नाम जाप नहीं है तो फिर हमको रोग, विपत्ति, संकट ये हमको घेर लेंगे, ये हमारे ऊपर आक्रमण कर देंगे और हम इन सब से घिर जाएंगे। तो मन के लिए हमारे पास सबसे औषधि क्या है, नाम जाप। क्योंकि देखिए हमारा पूरा शरीर है, हर एक शरीर को चमकाने के लिए कोई ना कोई चीज़ बनी है। गालों को चमकाने के लिए फेयर एंड लवली है, है ना, हमको फेस वॉश है, हमारे जो फेस है, फेस को धोने के बाद जो चेहरा चमक जाता है, और कितनी सारी प्रोडक्ट्स क्रीम है, और हेयर, हेयर के चमकाने के लिए हमारे पास, और हमारी बॉडी के लिए बॉडी लोशन है, हमारे शैम्पू है हमारे बालों को चमकाने के लिए, हमको डाई करने के लिए हमारे पास, अ, मेहंदी है। तो आप देख रहे हैं ना पूरा मार्केट में कितना सारा प्रोडक्ट्स है हमारे शरीर को चमकाने के लिए। बाहरी तौर पर हमारा शरीर बिल्कुल चमक जाए, हमारे पास बॉडी को साबुन है, सोप है, है ना, जो सोप है डिफरेंट डिफरेंट, वो किस लिए, शरीर की गंदगी हटाने के लिए। लेकिन कोई भी बात नहीं कर रहा मन, मन जो मैला है, मन कोई भी लेकिन बात नहीं कर रहा मन, मन को कैसे साफ करें, मन के अंदर जो मैल है, मलिनता है, काम, क्रोध, लोभ, छल, कपट, निंदा, चुगली, अहंकार, है ना, जलन, ईर्ष्या, शंका, संदेह, इन सबसे मन घिरा हुआ है। इसकी क्लिनजिंग के लिए, इसकी सफाई के लिए कौन सी साबुन है, कौन सा यहाँ पे प्रोडक्ट है, कौन सी क्या चीज़ है, नाम जाप। इसीलिए हनुमान जी बोल रहे हैं ना से रोग हरे सब पीरा।
सब जितने भी आपकी पीड़ा है वो सबको खत्म कर देंगे। जपत निरंतर, जो निरंतर जाप करता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर नाम जाप की महिमा का गुणगान किया है कि नाम जाप। अब हमारे चारों ओर नाम जाप बहुत सारे हैं, राम जी का, कृष्ण जी का, राधा रानी मैया का, भोले शंकर जी का, कल्कि नारायण का, माधव नाम है जो हमारे जगन्नाथ जी का, सभी नाम चारों ओर हैं। देखिए मैं बताना चाहूँगा सभी नाम सर्वश्रेष्ठ हैं, सभी नाम मोक्ष देने वाले हैं, सभी नाम भगवान के दर्शन कराने वाले हैं, सभी नाम उत्तम हैं, समृद्धि संपन्नता आपके रोग दुख विपत्ति कले कलेश सबको मिटाने वाले सभी नाम सामर्थ्य हैं, सभी बहुत ही अच्छे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हर एक नाम जाप आप जाप करिए, ठीक है। आपको जो मन में आता है, जो नाम आपको अच्छा लगता है, जो प्रिय लगता है, वो आप नाम जाप करिए। क्योंकि यहाँ पर गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है, कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमन नर उतरी पारा। केवल सुमरन मात्र से ही हम इस भवसागर से पार हो सकते हैं। देखिए जो चौपाई है कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमन नर उतरी पारा, इसका क्या अर्थ है, इसको हम कैसे जानें, ठीक है। देखिए कलयुग, जो कि कलयुग कहाँ है, सबके मस्तिष्क में, सबकी बुद्धि में बैठा है, सबके मन में बैठा है। कलयुग केवल, केवल यहाँ पे लगाया गोस्वामी तुलसीदास जी ने, केवल नाम आधारा, केवल नाम मात्र आपको लेना है। और सुमर सुमर मतलब नाम को सुमरना है, नाम को भजना है, नाम का जाप करना है, नाम का उच्चारण करना है। सुमर सुमर नर उतरई पारा। नर कौन? हम जो है ना मनुष्य, वो सब नर में गिने जाते हैं। स्त्री है, किन्नर है, पुरुष हैं, ये सब नर में होते हैं, क्योंकि जो आत्मा होती है वो नर होती है, और जो प्रकृति होती है, जो प्रकृति है ना वो नारी में काउंट होती है, नारी में गिनी जाती है। तो हम उतर जाएंगे भव सागर से पार, नर उतरा ही पारा भव सागर से क्या चौरासी लाख की योनियों से चक्कर से हम मुक्त हो जाएंगे। कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमन नर उतरी पार। केवल सुमरन करना है, जो नाम आपको अच्छा लगता है, राम नाम, कृष्ण नाम, कल्कि नाम, भोले शंकर नाम, माधव नाम, राधा नाम, सभी पर्याप्त है, एक से बढ़कर एक है, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। हमारे निरंतर जाप से ही हमारे अंक, हाँ, हमारे निरंतर जाप से ही हमारे जो रोग हैं, विपत्ति हैं, वो सब बाहर हट जाएंगे, ठीक है। अब मेन चीज़ क्या आती है, मेन चीज़ जो हनुमान जी ने बताई है, जो हनुमान चालीसा में बताई गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज ने, मेन, सबसे मेन, सबसे पावरफुल, सबसे बहुत ही अच्छी, जो नाम जाप से भी बड़ी है, क्या है? देखिए, संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम बचन ध्यान जो लावे। क्या है इस चौपाई का मतलब? संकट ते हनुमान छुड़ावे, संकट से हनुमान छुड़ाएंगे, बिल्कुल हनुमान जी बिल्कुल आपके संकट जो आन पड़ा है ना, जो आप जाप भी कर रहे हो, तो आपको हनुमान जी तो छुड़ाएंगे संकट से। क्या है? मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। जिस व्यक्ति का मन और कर्म और वचन, इन तीनों पर जिसका ध्यान है, जिसका ध्यान केंद्रित है, जिसका फोकस है, तो हनुमान जी उसकी रक्षा करेंगे। इसीलिए हनुमान जी को रखा है राम जी ने कलयुग में कि आपको भक्तों की रक्षा करनी है, आपको कलयुग के प्राणियों को बचाना है, उद्धार करना है। लेकिन कैसे बचाएंगे हनुमान जी आप, आपको और हमको, बताइए क्या है, मतलब किस तरीके से मतलब हनुमान जी हमको बचाएंगे, बताइए। मन क्रम वचन ध्यान जो लावे, जिसका मन पर ध्यान हो, कर्म पर, वचन पर ध्यान हो, ठीक है। अब हम इसको एक एग्जाम्पल के जरिए बहुत अच्छे से समझते हैं कि मन और वचन और कर्म क्या है, जिसकी बदौलत भगवान हमको संकेत नहीं दे रहे हैं, जिसकी बदौलत हनुमान जी हमारी रक्षा नहीं कर रहे हैं। क्या हो गया है, क्या दिक्कत आ गई है हमारे मन और वचन कर्म में, जिसकी बदौलत भगवान हमको दिख नहीं रहे हैं, भगवान हमको प्राप्त नहीं हो रहे हैं, भगवान हमारे साथ लीला नहीं कर रहे हैं। क्या दिक्कत है? देखिए, एक व्यक्ति है, ठीक है, एक व्यक्ति है, एक व्यक्ति खड़ा है सामने और एक सामने उसके स्त्री खड़ी है, है ना, अच्छी सुंदर स्त्री खड़ी है। अब ये व्यक्ति क्या कर रहा है, ये व्यक्ति क्या कर रहा है, आंखों से देख रहा है, ठीक है, आंखों से देख रहा है उस स्त्री को, ठीक है, आंखों से देख रहा है। और मुंह है जो, मुंह से, मुंह से क्या है, वचन, वचन मतलब वाणी, मतलब वचन है जो यहाँ पर वाणी कर रहा है। वाणी का मतलब होता है यहाँ पर बोलना, तो वचन कर रहा है। वचन क्या कर रहा है, वो भैया जो है ना, वो उन सामने वाली स्त्री को बोल रहा है बहन, ठीक है। अब मन है उसका, मन में उसके लड्डू फूट रहे हैं, मन में उसको सेटिंग बनाने के भाव प्रकट हो रहे हैं कि इससे सेटिंग कैसे हो जाए। मन उसका क्या कर रहा है, सेटिंग बनाने की ओर है। मुंह पे उसके क्या है, बहन जी है, ठीक है, और आंखें क्या कर रही हैं, उसको ताड़ रही हैं, उसको देख रही हैं। मुंह पे उसका क्या है, बहन जी है, मतलब वो मुंह पर बहन जी संबोधन कर रहा है, है ना, बहन जी बुला रहा है, लेकिन मन में उसके लड्डू फूट रहे हैं। और आंखों से क्या है, उसका दूसरा कार्य चल रहा है, दूसरा कार्य चल रहा है। समझ रहे हैं ना बात आपको? तो मन और वचन और कर्म, कर्म क्या कर रहा है, वो आंखों से उसको देखे जा रहा है, देखे जा रहा है, ठीक है। और वचन उसके क्या है, मुंह से क्या है, उसको बहन जी बोल रहा है। और मन में क्या है, यहाँ पर उसका क्या हो रहा है, अंदर लड्डू फूट रहे हैं। आप देख रहे हैं मन वचन कर्म तीनों उसके टोटल अलग हैं, अलग अलग दिशा में जा रहे हैं, पूरे उसके अलग अलग हो चुके हैं, ठीक है। अब उसे हनुमान जी बचाएं तो कैसे बचाएं बताइए। मन उसका कहीं भाग रहा है, है ना, उसका वचन कुछ और कर रहा है, आंखों से कर्म कुछ और कर रहा है, बताइए। तो ये जो घोर कलिकाल है ना, उसमें क्या होता है, एक व्यक्ति के अंदर तीन रूप होते हैं। उसका मन कुछ और करता है, वाणी से वो कुछ और बोलता है, और आंखों से या हाथ पांव से वो कर्म कुछ और कर रहा होता है, और बुद्धि उसकी तर्क वितर्क में ही फंसी है, बुद्धि पर उसके कली विराजमान है, कली साक्षात उसके अंदर घुसा हुआ है। तो हनुमान जी कैसे रक्षा करें बताइए आप। तो जब ये मन बुद्धि वचन अलग अलग होते हैं ना, तो ये घोर कलिकाल का चरम सीमा होती है, जो आज देखी गई है। देखा है आपने कोलकाता में कौन थे, उसके अपने ही फ्रेंड थे। फ्रेंड क्या थे, साथ में थे वो, कर्म क्या कर रहे थे, साथ में पेशेंट का इलाज करते थे वो, साथ में जितने डॉक्टर थे वो उस पेशेंट का इलाज करते थे, ठीक है। लेकिन मन में तो उनका कुछ और चल रहा है ना, मन में तो वासना समाहित थी उनके अंदर, ठीक है। आंखें तो उसको कुछ और, जो जितने भी जो कल्प्रिट हैं, जितने भी जो क्रिमिनल हैं, जितने जो अंजाम दिया है उस लड़की के साथ, आंखें क्या क्या भाप रही थी, क्या क्या चीज़ें देख रही थी, तो इसकी योजना पहले से बन रही थी। तो आप बात समझ रहे हैं ना क्या है, जो मन और वचन कर्म अलग अलग हो जाते हैं ना, तो घोर कलिकाल का समापन युग आता है। तो ये कलिकाल का समापन युग चल रहा है और सतयुग का आगमन काल चल रहा है। तो यहाँ पे मन और वचन कर्म सबके अलग अलग हैं। और आप सोच रहे हैं कि ये मन और वचन कर्म लाखों साल तक जाएं, तो ये इम्पॉसिबल है, है ना, क्योंकि हमारी प्रकृति हमको संकेत दे रही है बार बार कि सुधर जाओ, सुधर जाओ, अपने मन और वचन और कर्म सुधार लो।
सुधार लो, नाम जाप पे आ जाओ। तो जैसे ही हम नाम जाप शुरू करते हैं तो क्या होता है, देखिए हमारे अंदर जो कली बैठा है ना, जितने विकारों में, उनका समापन होना शुरू होता है। जो वासना है ना, उनकी इच्छा का समापन होने लगता है। तो यहीं पर एक और चौपाई आती है भगवान जी रामचरितमानस में, निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहे कपट छल छिद्र न भावा। क्या है यहाँ पे, जो निर्मल मन का होता है ना, वो ही मुझे भाता है। निर्मल मन मतलब जिसकी मन और वचन और कर्म तीनों के शुद्ध हों। जो मन में वही है बहन, और जो मुंह में है, और जो आंखों पर है। आंखों में ऐसे नहीं कि वो ताड़ रहा हो, वो उसको चौदह पंद्रह सेकंड तक देख रहा हो, नहीं, उसकी आंखें नीचे होनी चाहिए। एक टक देखा और नीचे देख लिया, मतलब क्या है, उसकी मन और बुद्धि और वाणी और उसके जो वचन है वो क्या है, एक ही दिशा पर है। आज से बीस साल पहले देखिए, क्या इतनी घिनौनी, क्या इतनी बुरी मानसिकता थी, बताइए। हमारे जो वचन है और मन और, और जो कर्म है और जो बुद्धि है वो एक ही दिशा पर, एक ही डायरेक्शन पर चलती थी पहले। लेकिन आज जो है घोर कलिकाल में सबकी अलग-अलग हो गई है। तो ये कली है जो कली अंदर बैठा है, और कली ने तीन रूप दे दिए हैं एक व्यक्ति को, क्योंकि वो मल्टीपल काम कर रहा है एक टाइम पर, एक टाइम पर, एक समय पर, एक स्थिति में वो तीन काम कर रहा है। तो इसलिए ये झूठ और छल और कपट यहाँ पर चरम पर है, बेईमानी है ना, अत्याचार, अन्याय, दुराचार, ये सब चरम पर है, हिंसा यहाँ पर। तो इसको बोलते हैं हम घोर कलिकाल। तो यहाँ से निकलने का केवल एक ही है कि निर्मल मन। निर्मल मन कैसे होगा हमारा? हमारा भगवत पठन से, भगवान भगवत गीता का हम पाठ करें, अध्याय सुनें, नाम जाप करें, सत्संग में जाएं, अच्छे लोगों की संगत करें। जब तक हमारी अच्छे लोगों की संगत नहीं होगी तब तक हमें बदलाव नहीं आएगा। हमारी जो दिनचर्या है उस दिनचर्या में हम अगर अपने आप को सही व्यक्तियों में ढाले हैं, सही आचरण में ढाले हैं, सत्संग का हम श्रवण कर रहे हैं, सत्संग को अपने जीवन में लागू कर रहे हैं, भगवत अध्याय सुन रहे हैं, नाम जाप चल रहा है, तो अपना मन निर्मल हो जाएगा। अन्यथा हमारा मन और बुद्धि और वाणी अलग-अलग भगेंगे। और जैसा मैंने बताया था ना कि जिस व्यक्ति के मन में लड्डू फूट रहे थे उस लड़की को देख के, और मुंह से वो बहन बोल रहा था और उसकी आंखों से वो अपनी आंखों से वो ताड़ रहा था, तो सबकी आज यही दशा है, बिल्कुल सबकी आज यही दशा है। लड़की है जो स्त्री है उसकी भी आज यही दशा है, मन में उसके यही विचार बन रहे हैं, और जो पुरुष है उसके भी यही दशा है, क्योंकि ये घोर कलिकाल है। घोर कलिकाल में यही होता है, हमारे अंदर जितने भी जो प्रोग्रामिंग भगवान ने की है वो सब अलग-अलग मल्टी डायमेंशनली डिफरेंट डिफरेंट दिशाओं में चलती है। देखिए, जो व्यक्ति अपने आप को छल कर रहा है, झूठ बोल रहा है, छल कपट कर रहा है और दूसरे को मतलब व्यक्त कर रहा है, दूसरे को मतलब कुछ भी चीज़ एक्सप्रेस कर रहा है और वो अपना प्रॉफिट कमाना चाह रहा है, तो सबसे पहले वो अपने आप से छल कर रहा है। क्यों? क्योंकि देखिए वो खुद ही अपने आप में हंड्रेड परसेंट नहीं है, खुद ही वो अपने आप में सत्यता न्याय पर नहीं है, तो हरि उसको कैसे प्रकट होंगे, हरि उसको कैसे मार्गदर्शन करेंगे, नारायण कल्कि उसको कैसे समझ में आएंगे? क्योंकि नारायण कल्कि तो स्वयं सबके अंदर बैठे हैं, उन सबके घट घट में निवास करते हैं। सबसे पहले जो व्यक्ति खुद ही छल कपट कर रहा है, खुद में ही कॉन्फिडेंस नहीं है, खुद में ही आत्मविश्वास नहीं है, तो वो नारायण को नहीं पा सकता है। सबसे पहले हमारे मन और बुद्धि और कर्म और वचन ये एक ही डायरेक्शन पर होने चाहिए, एक ही जगह पर होने चाहिए। नारायण कल्कि आपको वहीं मिलेंगे और वहीं मार्गदर्शन करना आपको शुरू कर देंगे। आपके अंदर आत्मस्वरूप में भगवान आपकी हर एक गतिविधि, हर एक प्रश्न का उत्तर देना आपको वहीं से शुरू कर देंगे। बिल्कुल। देखिए, अब कल्कि जी को पाने का क्या उपाय है, क्या है जो कल्कि जी को पाने का रास्ता क्या है? देखिए, जो कल्कि लीला आ रही है, कल्कि लीला, तो देखिए कृष्ण लीला हुई थी, राम लीला हुई थी, है ना। तो राम लीला में कौन थे? वानर थे। कृष्ण लीला में कौन थे? गोपियाँ थी, ग्वाल बाल थे, है ना। तो अब जो कल्कि लीला आएगी उसमें कौन होंगे? कहीं अलग से नहीं आ जाएंगे व्यक्ति, किसी दूसरे प्लानिट से या दूसरे ब्रह्मांड से नहीं आएंगे। हम ही होंगे जो उनको भज रहे हैं, हम ही जो उनको भज रहे हैं, सुमरन कर रहे हैं, कीर्तन कर रहे हैं, तो हम ही उनकी लीला में होंगे और हम ही उनकी लीला में प्रवेश करेंगे। अलग से कोई नया व्यक्ति नहीं हो जाता है, क्योंकि जो भजन सुमरन कीर्तन करता है, भगवान की भक्ति करता है, भगवान अपने साथ रखते हैं, भगवान अपनी लीलाओं में प्रवेश कर, करवाते हैं और अपना आनंद देते हैं, आत्म आनंद देते हैं। बिल्कुल। तो देखिए, जो कल्कि भगवान है उनका जो नाम है वो क्या है? जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति। तो जो उनकी लीला हो रही है और जो लीला में उनका प्रवेश है, उस प्रवेश का टिकट क्या है? जो टिकट होता है ना, एक टिकट क्या है बताइए? जो एक प्रकार का अपन कोई भी चीज़ देखने जा रहे हैं, किसी सर्कस में जा रहे हैं, तो वहाँ पर एक टिकट लेना पड़ता है। फिर अपन वहाँ पर जाके सर्कस में जा, जाके बहुत सारी लीलाएं देखते हैं, बहुत सारे शो देखते हैं, बहुत सारा मनोरंजन एंटरटेनमेंट देखते हैं। तो अब जो कल्कि लीला चल रही है और जो कल्कि लीला आने वाली है, है ना, तो उसके लिए टिकट क्या है बताइए? जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति, ये प्रभु कल्कि नारायण का नाम जाप है। बिल्कुल। अब चूंकि देखिए सभी नाम सामर्थ्य हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। देखिए एक बात बताएं, जब सबरी माता राम जी को भज रही थी तो उसके पहले महाविष्णु जी के बहुत सारे अवतार हो गए थे और भगवान के बहुत सारे नाम थे, है ना। वामन अवतार था, परशुराम था, नरसिंह अवतार था भगवान का नाम, है ना, और वाराह अवतार था, कूर्म अवतार था, और हरि अवतार था, हयग्रीव, बहुत सारे भगवान के नाम थे। लेकिन राम नाम क्यों पकड़ा सबरी माता ने? राम नाम क्यों पकड़ा? मतंग ऋषि ने उन्हें राम नाम क्यों दिया? क्योंकि क्या होता है, जो युग होता है, युग के अनुसार भगवान का नाम डिसाइड रहता है। उस नाम से उस शैतान को घबराहट होती है, थरथराता है, वो कांपता है। तो राम नाम उन्होंने जपा तो भगवान राम प्रकट हो गए, उनको दर्शन दिए थे। ऐसी आज जो कल्कि लीला आ रही है, कल्कि लीला में हमारा प्रवेश है, उसके लिए कल्कि महामंत्र है, जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति। ठीक है, नाम सभी सर्वश्रेष्ठ है, किसी प्रकार का कोई भी दिक्कत नहीं किसी भी नाम में। हमारे हनुमान जी जब कृष्ण भगवान की भक्ति करते थे, बालमुकुंद जी भक्ति करते थे, तो कृष्ण जी सपने में आए एक दिन और बोले, हनुमान जी अब आप मुझे कल्कि नाम से पुकारा करो, अब आप जगत में कल्कि नाम की नई लीला देखोगे और नई लीला विस्तार होने जा रही है। और जो भी जितने साधन आप करने जा रहे हो, आप यहाँ पे जितना भी आप सामर्थ्य करोगे और मेरे लिए काम करोगे, वो सब कल्कि नाम, कल्कि प्रचार, कल्कि मंदिर, कल्कि के गुणगान, उसी हेतु आप काम करिए और कल्कि नाम की महिमा का गुणगान करिए। ये किन ने कहा? कृष्ण जी ने कहा। किनको? बाल मुकुंद जी महाराज, जो कि हनुमान जी थे। तो यहाँ पर क्या है प्राथमिकता? प्राथमिकता ये है कि जो कली है ना, वो डरता है किससे? कल्कि नारायण भगवान से। तो जो शैतान होता है, शैतान को ख़त्म करने के लिए हमको एक दैविक शक्ति की ज़रूरत होती है। जो दैविक शक्ति है, उन शक्ति का ही आधार, उन शक्ति की ही बदौलत हम उस दानव को ख़त्म कर सकते हैं। तो आज दानव है ना, जो कली, कलयुग है ना, वो ही कलयुग का समापन करेंगे कल्कि नारायण। और ये राधा कृष्ण राम, हमारे भोले शंकर, हमारे माधव जगन्नाथ, ये सब जितने हैं ये भगवान के अनंत नाम हैं। लेकिन सबरी माता ने क्या पकड़ा? राम नाम। राम नाम क्यों पकड़ा? क्योंकि उनको पता था कि अब हरि जो आएंगे वो हरि आएंगे, अब राम नाम से आएंगे और राम नाम से दर्शन देंगे और राम नाम से भगवान मेरे साथ लीला करेंगे। तो ऐसे ही अब जो हरि आए हैं वो कल्कि नाम से आए हैं और कल्कि नाम से लीला कर रहे हैं और कल्कि लीला में हमारे प्रवेश करवाएंगे वो कल्कि नाम से। इसलिए जय कल्कि जय जगतपति पद्मापति जय रमापति। जितना ज़्यादा हम नाम सुमरन कीर्तन भजन करेंगे उतने ज़्यादा कलयुग की घड़ियाँ कम होंगी, सतयुग की घड़ियाँ खिंचेंगी और बहुत सारा समय पास आएगा, जो कि बहुत सारा समय पास आ रहा है। ऐसे ही देखिए, जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था तो उन्होंने क्या है, उन्होंने स्वयं श्री कृष्ण को बुलाया, तो कृष्ण जी वस्त्र के अवतार के रूप में आ गए थे। तो आप बात समझ रहे हैं ना, यहाँ पर देखिए सामने जो हमारे मोहल्ले में लड़ाई चल रही है, मोहल्ले में लड़ाई चल रही है तो लड़ाई हो रही है, बहुत दंगा फसाद चल रहा है, बहुत मारा पिट्टी हो रही है, बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो रहा है, गाली गलौच हो रहा है। आप किसको बुलाओगे? यहाँ पर आप फ़ोन लगाओगे पुलिस को, ठीक है। वहाँ पर आ गया, चलो पीएम आ गया, सीएम आ गया, मुख्यमंत्री आ जाते हैं, वहाँ पर पार्षद आ जाते हैं, ठीक है, वहाँ पर, पर सांसद आ जाता है, वहाँ पर एमएलए आ जाते हैं। लेकिन वो सब भी क्या करेंगे, वो सब कहेंगे पुलिस को फ़ोन लगाओ, ठीक है, क्योंकि पुलिस के पास ये डिपार्टमेंट है हैंडल करने को, लड़ाई झगड़ा मारपीट। तो आज जो कलयुग है, कली काल चल रहा है, जिसमें कले कलेश, लड़ाई झगड़ा, मार, रेप, हिंसा, चोरी है ना, जो गौ हत्या है, जो धर्म को गिराने की जो साजिश चल रही है, जो हमारे चारों ओर मंदिर तोड़े जा रहे हैं, जो सनातन धर्म के खिलाफ जो कॉन्स्पिरेसी की साजिश हो रही है, बिल्कुल दूसरे देशों में हो रही है, भारत को गिराने की बिल्कुल हो रही है। तो इस प्रकार की जो, जो आज एक प्रकार का विवाद खड़ा होने जा रहा है और जो हो रहा है, उसके लिए क्या है, उसके खात्मे के लिए कल्कि नारायण। जैसे वहाँ पे लड़ाई ख़त्म करने के लिए पुलिस को बुलाया आपने और किसी व्यक्ति और किसी पद की आवश्यकता नहीं थी, ऐसे यहाँ पर कल्कि भगवान की नाम की आवश्यकता है, जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति, उनको बुलाने की जरूरत है। तब जाके यहाँ पर अधर्मियों पापियों का विध्वंस होगा, विनाश होगा। तब जाके यहाँ पर क्या होगा, सतयुग की नींव रखी जाएगी। अन्यथा क्या है, ये जो चल रहा है वो सब चलता रहेगा, सब अपने अपने नाम जाप पकड़ के बैठे। देखिए सबको सब सुख मिलेगा, ऐसा नहीं है कि भगवान आपके नाम जाप से प्रसन्न नहीं होंगे। राधा रानी प्रसन्न होगी, माधव भगवान प्रसन्न होंगे, हमारे राम जी प्रसन्न होंगे, हमारे कृष्ण जी प्रसन्न होंगे। पर अगर आप एक बात जानना चाहें कि जो राम और कृष्ण और राधा और माधव ये सब क्या है, कल्कि बनकर आए हैं। तो कल्कि नाम से क्या है, यहाँ पर जो है अधर्म और अत्याचार, इसका सबका सर्वनाश होगा, विध्वंस होगा। तो हमको जितना ज़्यादा है नाम जाप करना है, जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति, क्योंकि युग की प्रधानता होती है। और युग कौन सा चल रहा है, कली काल। और कली काल को मिटाने के लिए कौन होते हैं, एक न एक हरि का नाम होता है। हरि का नाम कौन सा है, कल्कि नारायण। तो आज के लिए इतना ही। मैं आपसे आशा करता हूँ कि खूब सारा जाप करें कल्कि महामंत्र, जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति, और भगवान को मिलजुल कर प्रकट करें। भगवान आ गए हैं, भगवान का अवतार हो गया है, केवल उनको प्रकट होना है। अब प्रकट का यह है कि भगवान किसी भी वक्त, किसी भी क्षण, किसी भी समय, किसी भी स्थिति में भगवान प्रकट हो सकते हैं। भगवान किसी भी चीज़ से बंधे नहीं है और उनका इस बार का प्राकट्य same as it is Narasimha अवतार की तरह है। केवल नरसिंह अवतार की तरह भगवान का प्राकट्य है। जैसे नरसिंह अवतार प्रकट हुए थे, किसी चीज़ में वर्णन नहीं था, किसी शास्त्र में वर्णन नहीं था, किसी साधु संत तपस्वी को पता नहीं था, किसी भी ऋषि मुनि, किसी भी देवी देवताओं को कुछ पता नहीं था, और भगवान नरसिंह सीधे खम्भे से फटके प्रकट हो गए थे। ऐसी कल्कि अवतार का भगवान का प्राकट्य है, किसी भी क्षण, कभी भी, किसी वक्त, किसी भी परिस्थिति में। बस वो वेट कर रहे हैं, वो सिचुएशन देख रहे हैं कि हम कितना सुधर रहे हैं, हम धर्म पर आ रहे हैं कि नहीं, या हमारी जो मेंटेलिटी है वो केवल हमारी दुर्योधन जैसी है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। आशा करते हैं कि आप सब मन और वचन और कर्म को सुधारेंगे और एक ही चीज़ पर लाएंगे, अपना मन और वचन एक डायरेक्शन में, एक बात पर और एक चीज़ पर हो। जैसे रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। इस चौपाई में क्या है, हमारे वचन क्या है, वचन हमारा वही रहेगा चाहे प्राण चले जाएं। तो आज कलयुग में उल्टा होता है कि प्राण बचे रहें, प्राण हमारे बचे रहें, लेकिन वचन गया तेल लेने, वाणी गई तेल लेने, मन गया तेल लेने, है ना, हमारी जान ना जाए। लेकिन पहले क्या था कि जान भी दे देता था इंसान, लेकिन उसका वचन नहीं टूटता था, उसकी प्रतिज्ञा नहीं टूटती थी। तो हमको क्या करना है, रघुकुल रीत वाली धारा पर चलना है, तो भगवान हमको प्रसन्न होंगे, भगवान आपके साथ लीला करेंगे, भगवान अपने आने की अनुभूति देंगे, मार्गदर्शन देंगे, अनुभव देंगे। तो आज के लिए इतना ही। चलिए, जय श्री कल्कि भगवान महाराज की, राधे राधे।